तेजस्वी जादब जी ने उस दिन इट से इट बजाने का कहा उस दिन ही अरड़िया में हुर्दंग मचा भले हो सकता है कि आज अठारे बर्स जो हमारा नौजवान होगा होगा आज मतदान करने जाएगा तो हो सकता है इसको ना पता हो लेकिन वह पीछे का इतियास देखे का तो उसको पता है कैसे जंगल डाल था मसकार आप देख रहे हैं नीच फोनेशन मैं हूँ आपके साथ है नरुत्तम सिंग केंद्रिय मंत्री गिरीराज सीन और बीजेपी सांसत जनार्दन चिन सिग्रिवाल तेजस्वी यादो पर जुरदार हमला बोला है केंद्रिय मंत्री पिछले दिनों हिंदू सभिमान यात्रा निकाले थे गिरीराज सीन ने कहा कि जब हम हिंदू सभिमान यात्रा पान दिनों तो निकाले तो कहीं कोई महोल नहीं भी ग्राज जब तेजस्वी यादो ब्यान देते हैं उसके बाद अरर्या में महोल खराब ह होता है इसका मतलब साफ है कि तेजस्वी आदो धंगा करवाना चाहते हैं वहीं जनारदन सिंद सिंद्स ग्रिवाल ने साहबुदीन के पत्ने और उनके बेटे को आरजेडी में सामिल करवाने पर बरा ब्यान दिया है क्या कुछ कहना है ग्राद सिंद्स ग्रिवाल का रोपे बबुल तो आम कहां से हो जो लोग राहुल गांधी उनके साथ खड़े हुए भारुक अब्दुल्ला जी के साथ जो कहते थे पाकिस्तान की बात करते थे जो पाकिस्तान की बात करेंगे जो पत्थल फैकने वाली की बात करेंगे राहुल गांधी वहां खड़े रह तो उसका अंजाम भी वही मिलेगा ये अब जबाब देना है राहुल गांधी को जबाब देना है कि ये क्यों हो रहा है इसके पहले जब लगी का जबाना था तो क्यों नहीं इस ढंका हो रहा था ये सोचने की और समझने के लिए पुरियंका गांधी हो या राहुल गांधी हो उन्हें नहिंदू दिखाई देता अन्य अपने राज्यों में कश्मीर में हिमाचल में उनको कुछ और दिखाई देता ब्यार की जनता को अच्छा संदेश दिया है लालू जी नै कि मैं सारे दो हजार च्छो के पहले का सारा चीज वबस्थित कर रहा हूं तुम लोग मेरे साथ खड़े होगा मिश्चित रूप से दिपावली और च्छट हिंदू का सबसे बड़ा तेउहार है और इसमें सरकार को इसका ख्याल मिश्चित करनी चाहिए दंगा तो तेजस्वी जी कराना चाहते थे मैं छे दिन की आत्रा की सत्रह को पहुंचा विपूर्थाना से और बाइस को खतम किया कहीं नहीं हुआ क्योंकि मेरा नियत साब था संगठित हिंदू ससक्त हिंदू बटोगे तो कटोगे मैंने किसी को काटने की बात नहीं की थी हम अपने आपको बचाने की कोशिश की थे और मैं आज भी कह रहा हूँ तेजस्वी जादब जी ने उस दिन इंट से इंट बजाने का कहा उस दिन ही अररिया में हुर्दंग मचा ये बता रहा है कि तेजस्वी जी क्या चाहते थे हमारा क्या है हमारा हतियार तो जो माता भगवान जिसकी पूजा करते हैं उसकी पूजा करो और आज वह सारी परिस्तितियां बदल गई है कि बूत पर चले यह बूत को कब्जा कर लिए चात लिए आज वह इस्तिति नहीं है आज हम सब एवियम में भोट डालते हैं पहले बैलेट से बक्सा में भोट डालते थे अब एवियम में अउली दबेगा तब भोट पड़ेगा किसी का बैलेट लेकर कि उसे मोहर लगाने से नहीं पड़ेगा इसलिए किसी का इफिक तब कहीं नहीं रह गया काम का इफिक्ट रह गया आपके विकास का इफिक्ट रह गया तो यह सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी जी के दिन में है हमारे यहां के एंडिये के बिहार के नेता यहां के मुखमत्री नितीश कुमार जी और पूड़े भाजपा और हमारे एंडिये के गटवंदन के ऊपड़ है चार के चार सीत जीतेंगे कहीं कोई असर नहीं है सब कोई सबसे पड़चित है अगर हम जंगल राज की बात भले हो सकता है कि आज अठारे बर्स जो हमारा नौजवान होगा होगा आज मतदान करने जाएगा तो हो सकता है इसको नपता हो लेकिन वागर पीछे का इतियास दे इसलिए उनको पता हो जाएगा इसमें कहीं कोई दिकत नहीं है